आज मैं आपको तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंटेंस स्ट्रक्चर पढ़ाने वाला हूं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो जो यहाँ पर पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंटेंस स्ट्रक्चर है वो ये है कि अगर हमें sometimes if we want to say, अगर हम ये कहना चाहते हैं कि इस गलतफहमी में मत रहो, या आप किस गलतफहमी में जी रहे हो, या आप गलतफहमी में जी रहे हो, तो इस सेंटेंस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए हम एक पर्टिकुलर सेंटेंस स्ट्रक्चर इस्तेमाल करते हैं जो कि है be or live in misconception. Be or live in misconception. It means गलतफहमी में रहना या गलतफहमी में जीना। तो अगर हमें ये बोलना होगा कि इस गलतफहमी में मत रहो, तो हम बोलेंगे don't be in this misconception, don't be in this misconception. या अगर हमें ये बोलना होगा कि आप किस गलतफहमी में जी रहे हो या आप किस गलतफहमी में रह रहे हो, तो हम बोलेंगे which misconception are you living in, which misconception are you living in. या sometimes if you want to say, अगर आप ये बोलना चाहते हो कि आप गलतफहमी में जी रहे हो, आप गलतफहमी में जी रहे हो, तो सिंपली वी कैन से, हमें ये कहना है कि you are living in misconception, you are living in misconception, कि आप गलतफहमी में जी रहे हो। अब जो नेक्स्ट सेंटेंस स्ट्रक्चर है, अगर हमें ये बोलना होगा कि क्या आपको लगता है कि ये जायज़ है या मुझे नहीं लगता है कि ये जायज़ है। समटाइम्स हम बोलते हैं कि आपका गुस्सा जायज़ है, तो इस सेंटेंस स्ट्रक्चर को हम बनाने के लिए हम एक पर्टिकुलर वर्ड इस्तेमाल करते हैं जो कि है जस्टिफाइड। जस्टिफाइड का मतलब होता है जायज़। तो अगर हमें इस सेंटेंस इस तरह बनाना होगा कि आपका गुस्सा जायज़ है, तो हम बोलेंगे your anger is justified, your anger is justified. या अगर हमें कभी कभार ये बोलना होगा कि क्या आपको लगता है कि ये जायज़ है, तो हम बोलेंगे are you sure this is justified, are you sure this is justified. या sometimes if you want to say कि ये जायज़ है, ठीक है, ये जायज़ है, तो हम बोलेंगे this is justified, this is justified means ये जायज़ है। या जब कभी जब हमें ये बोलना होगा कि मुझे नहीं लगता कि ये जायज़ है, तो सेंटेंस बनेगा I don't think that this is justified, I don't think that this is just. अब जो लास्ट सेंटेंस स्ट्रक्चर है वो ये है कि हैव पेशेंस। हैव पेशेंस का मतलब होता है सब्र रखना। तो अगर हमें सेंटेंस इस तरह बनाने होंगे कि सब्र रखो, तो हम बोलेंगे have some patience, have some patience. या अगर हमें बोलना होगा कि क्या आप सब्र नहीं रख सकते, तो हम बोलेंगे can't you have patience, can't you have patience. या इसके बजाय अगर हमें ये बोलना होगा कि आपको सब्र रखना चाहिए, तो हम बोलेंगे you should have patience, you should have patience. या आपको सब्र रखना चाहिए था, तो हम बोलेंगे you should have had patience, you should have had patience means आपको सब्र रखना चाहिए था। तो होप आपने इन सेंटेंस स्ट्रक्चर को एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Till then good bye and take care.